हाय एवरीवन, मैं हूं निशांत और आप देख रहे हैं Automobiles Gyan Therapy का एक नया वीडियो। दोस्तों आज मैं फिर से आ गया हूं एक नया वीडियो लेके आप लोगों के लिए। अकेला नहीं आया हूं बल्कि अपने साथ लाया हूं ऑल न्यू Ertiga दो हज़ार बाईस का एक नया मॉडल। देखते हैं क्या कुछ चेंजेज है इस कार के अंदर और क्या कंपनी ने कुछ इसमें नया ऐड किया है। तो इस कार के बारे में सारी डिटेल्स जानने वाले हैं। पुराने मॉडल के अलावा इसमें क्या क्या चेंजेज किए गए हैं, क्या इसके अंदर नया डिफरेंस है और क्या कुछ नया ऐड किया गया है। तो let's begin this video. सबसे पहले बात करते हैं Ertiga के फ्रंट लुक की। तो फ्रंट के अंदर जो आपको लाइटिंग सिस्टम दिया गया है वो आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेंगे। वहीं जो इंडिकेटर्स मिलते हैं आपको वो हेलोजन बल्ब के साथ में आएंगे। नीचे की ओर जो फॉग लैम्प्स दिए गए हैं वो भी आपको हेलोजन बल्ब के साथ में मिलेंगे। अगर फ्रंट लुक की मैं और गाड़ी की बात करूं तो इस बार गाड़ी के अंदर क्रोम का काफ़ी अच्छा यूज किया गया है। फ्रंट्स के अंदर जो आपको ग्रिल मिलते हैं वो भी आपको क्रोम फिनिशिंग के साथ में मिलेंगे, जो इस गाड़ी को काफ़ी अच्छा एक अट्रैक्टिव लुक दे रहे हैं इस बार। अगर मैं इसके साइड लुक की बात करूं तो इसके जो टायर हैं उनमें भी इस बार चेंजेस किया गया है। पहले फिफ्टीन इंचेज के एलॉय व्हील्स आते थे, लेकिन इस बार इसके अंदर बढ़ा के सिक्सटीन इंचेज के machine dual tone alloy wheels कर दिए गए हैं। वहीं अगर अपन इसके डोर हैंडल्स की बात करें तो डोर हैंडल्स भी इसमें क्रोम फिनिशिंग के अंदर ही आते हैं और इस बार गाड़ी के अंदर क्रोम का काफ़ी अच्छा एक्सटेंशन आपको देखने को मिलेगा। तो ये है Ertiga का साइड लुक। तो रियर की अगर अपन बात करें तो रियर के अंदर आपको जो टेल लैम्प मिलेंगे वो भी आपको एल ई डी और हेलोजन के साथ में मिलेंगे। वहीं रियर के अंदर आपको चार पार्किंग सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे। रियर के अंदर आपको कैमरा भी मिलेगा। तो ये है Ertiga का कुछ बैक लुक इस टाइप से है। डोर के ऊपर ग्रेनिस विद क्रोम इंसर्ट भी आपको देखने को मिलेगी, देख सकते हो आप कुछ इस प्रकार से। पीछे से भी Ertiga का जो लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव मिल रहा है और काफ़ी सारा चेंजेज और क्रोम्स के पार्ट इसके अंदर इस बार काफ़ी सारे यूज किए गए हैं। वहीं अगर बात करूं तो इसके अंदर आपको पेट्रोल, सी एन जी तीनों के ऑप्शन इस बार देखने को मिल जाएंगे। तो ये है Ertiga का कुछ साइड लुक इस टाइप से देख सकते हो आप। अब बात करते हैं ऑल न्यू Ertiga के इंजन की। तो इसके अंदर आपको K fifteen C smart hybrid engine मिलता है जो फोर्टीन सिक्सटी टू सी सी के इंजन के साथ में आता है। वहीं अगर इसके पावर और टॉर्क की बात करें तो seventy five point eight P S की मैक्सिमम पावर और one thirty six point eight N M का पीक टॉर्क जनरेट करता है। फ्यूल टैंक की अगर मैं इसकी बात करूं तो वो इसके अंदर आपको पैंतालीस लीटर का मिलता है। वहीं अगर Ertiga का अपन सी एन जी वेरिएंट ले तो उसके अंदर जो इंजन आता है वो के फिफ्टीन सी टाइप का इंजन आता है जो फोर्टीन सिक्सटी टू सी सी के इंजन के साथ में आता है। बात करूं मैं सी एन जी इंजन के पावर की तो sixty four point six P S की मैक्सिमम पावर और one twenty one point five N M का पीक टॉर्क जनरेट करता है। वहीं उसके अंदर आपको जो सी एन जी के लिए जो आता है कैपेसिटी आती है वो साठ लीटर की आती है। तो ये हुआ ऑल न्यू Ertiga के इंजन की बात।
इंटीरियर को भी अपन एक बार चेकआउट कर लेते हैं कि क्या क्या इंटीरियर के अंदर चेंजेस किए गए हैं इस बार ऑल न्यू एर्टिगा में। तो इंटीरियर की अपन बात करते हैं। इंटीरियर की बात करूं तो इंटीरियर के अंदर आपको जो डैशबोर्ड दिया गया है उसके ऊपर इस बार आपको थोड़ा वुडन टेक्सचर अलग डिज़ाइन का देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो इस बार डैशबोर्ड है वो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का एर्टिगा के अंदर दिया गया है। वहीं अगर मैं इसके इंटीरियर के अंदर और फीचर्स की बात करूं तो इसके अंदर आपको जो इंफोटेनमेंट दिया गया है वो seventeen point seventy eight inches का स्मार्ट प्रो इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया गया है। वहीं इसके अंदर आपको वायरलेस कनेक्टिविटी भी इस बार देखने को मिलेगी। एर्टिगा के अंदर गियर बॉक्स के अंदर भी काफ़ी चेंजेज हैं। इस बार जो गियर बॉक्स दिया गया है जिसका हम सभी को काफ़ी समय से इंतज़ार था, सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक का गियर बॉक्स इस बार एर्टिगा दो हज़ार बाईस में इंक्लूड कर दिया गया है। तो ये एर्टिगा लवर के लिए काफ़ी अच्छी बात होगी। वहीं इसके अंदर आपको जो गियर दिया गया है सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक का, उसके साथ में एर्टिगा में इस बार एक और ऐड कर दिया गया है, वो है इसके अंदर पेडल शिफ्टर की जो सुविधा है वो भी इस बार एर्टिगा के अंदर ये फीचर ऐड कर दिया गया है। तो एर्टिगा में इंटीरियर में भी माइनर चेंजेज ही हैं एक्सटीरियर की तरह। जैसे एक्सटीरियर में मैंने आपको बताया कि उसके अंदर क्रोम का थोड़ा बहुत चेंज है और टायर्स के अंदर थोड़ा बहुत चेंज है, टायर्स की साइज़ वन इंच बढ़ा दी गई है। बाकी अगर मैं सेफ्टी फीचर्स की बात करूँ एर्टिगा के अंदर तो इसके अंदर आपको चार सेफ्टी एयरबैग्स दिए गए हैं, दो दोनों डोर्स की साइड में है और एक स्टीयरिंग की साइड में और एक को ड्राइवर सीट की साइड में। तो ये थे एर्टिगा के सेफ्टी फीचर्स की अपन ने बात कर ली। इंटीरियर के अंदर सारे माइनर चेंजेज हैं। अगर एक बार अपन सेकंड रो के अंदर लेग रूम और हेड रूम भी चेक करते हैं तो उसके अंदर भी मेरे को ऐसा लग रहा है कि देखने में कि काफ़ी अच्छा इस बार स्पेस दिया गया है। तो सेकंड रो के अंदर भी जो आपको स्पेस दिया गया है लेग रूम का वो भी काफ़ी सही स्पेस है। ऊपर हेड रूम भी काफ़ी काफ़ी सही स्पेस है। साइड के अंदर हैंडल दिए गए हैं, ग्रैब हैंडल। एसी वेंट्स भी इस बार देखने में भी थोड़े अट्रैक्टिव लग रहे हैं और इसमें कुछ चेंज ऐसा लग रहा नहीं है कि इसके अंदर हुआ है। बाकी अपन सबको जो इंतज़ार था कि इस बार भी एर्टिगा दो हज़ार बाईस में सनरूफ आने की उम्मीद है, लेकिन वो सनरूफ नहीं आया। उसकी जो रीज़न है वो भी मैं आपको बता दूं कि जहां सनरूफ आना है वहां इसके अंदर एसी वेंट्स लगे हुए हैं फ्रंट रो के अंदर और जो रियर वाली रो है सेकंड रो उसके अंदर। तो ये कर लिया अपन ने सेकंड रो की बात। वहीं इसके अंदर आपको चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है, देख सकते हो कुछ इस टाइप से चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है। और लेग रूम और हेड रूम गाड़ी का काफ़ी सही है। थर्ड रो की अपन अगर बात करें तो उसके अंदर भी आपको दो सीट की कैपेसिटी दी गई है। एर्टिगा दो हज़ार बाईस का अगर अपन एक बार बूट स्पेस चेक करें तो इसके अंदर आपको दो सौ नौ लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलता है। तो आइए एक बार इसका बूट ओपन करके अपन चेक कर लेते हैं। तो ये है एर्टिगा ऑल न्यू दो हज़ार बाईस का बूट स्पेस, देख सकते हो आप। इसके अंदर ये जो साथ में एक्सेसरी आती है वो रखी हुई है। वहीं नीचे के अंदर भी आपको काफ़ी शानदार स्पेस इस बार देखने को मिलेगा, ये देखिए आप। अगर रियर सीट्स की मैं अगर बात करूं जो थर्ड रो के अंदर दी गई है वो भी आपको रिक्लाइनर सीट्स दी गई है, यानी आप इस इस टाइप से इन्हें एडजस्ट कर सकते हो। सेकंड रो की भी जो इस साइड वाली सीट है वो भी आपको रिक्लाइनर मिलेगी, उसे भी आप एडजस्ट कर सकते हो। आइए एक बार मैं आपको एडजस्ट करके दिखा देता हूँ।
तो इस टाइप से आपको सेवन सीट का ऑप्शन मिलता है और स्मार्ट फ्लेक्सी सीट आपको देखने को मिल जाएगी। ये जो थर्ड रो के सेकंड एंड थर्ड रो के अंदर जो सीट दी गई है वो आपको स्मार्ट रिक्लाइनर सीट देखने को मिलेगी। तो ये थी ऑल न्यू दो हज़ार बाईस एर्टिगा के कुछ मेन मेन फीचर्स जो हमने आप लोगों को बताए, और काफ़ी मतलब वैसे देखें तो माइनर चेंजेज ही हैं। और इसके अंदर आप क्या चेंजेज एक्सपेक्ट कर रहे थे इस बार वो बताइएगा ज़रूर हमें कमेंट्स में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में किसी और कार के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching video.